मेरी पहले देश्वासियों नमस्कार दो दिन पहले की कुछ अद्भुत तस्फिरें कुछ यादगार पल अब भी मेरी आँखों के सामने हैं इसलिए इस बार मन की बात की शुरुवात उन्हीं पलों से करते हैं टोक्यो ऑलिम्पिक्स में भारत ये खिलाडियों को तिरंगा लेकर चलते देखकर मैं ही नहीं पुरा देश रोमांचित हो उठा पूरे देश ने जैसे एक होकर अपने इन्हें उद्धावों से कहा विजय भवा विजय भवा जब ये खिलाडी भारत से गए थे तो मुझे इन से गपशप करने का उनके बारे में जानने और देश को बताने का अवसर मिला था ये खिलाडी जीवन की अनेक चुनोतियों को पार करते हुए यहां पहुँचे हैं आज उनके पास आपके प्यार और सपोर्ट की ताकत है इसलिए आईए मिलकर अपने सभी खिलाडियों को अपनी शुब कामना हैं उनका होसला बढ़ाए सोशल मिडिया पर आलम्पिक खिलाडियों के सपोर्ड के लिए हमारा विक्टरी पंच केम्पेइन अब शुरू हो चुका है आप भी अपनी टीम के साथ अपना विक्टरी पंच शेयर करिए इंडिया के लिए चीयर करिए साथियों जो देश के लिए तिरंगा उठाता है उसके सम्मान में भावनाओं से भर जाना स्वाभावी की है देश भक्ति की ये भावना हम सब को जोडती हैं कल यानि 26 जुलाई को करगिल विजय दिवस भी है करगिल का युद्ध भारत की सेनाव के शौरिय और सहियम का ऐसा प्रतीक है जिसे पुरी दुनिया ने देखा है इस बार ये गवरवशाली दिवस भी अमरुत महुत्सव के बीश में मनाये जाएगा इसलिए ये और भी खास हो जाता है मैं चाहूंगा कि आप करगिल के रोमान चीट कर देने वाली गाथा जरूर पड़े करगिल के वीरों को हम सब नमन करें साथियों इस बार 15 अगस को देश अपनी आज़ादी के 45 साल में प्रवेश कर रहा है ये हमारा बहुत बड़ा सवभाग है कि जिस आज़ादी के लिए देश ने सदियों का इंतजार किया उसके 75 वर्ष होने के हम साक्षी बन रहे हैं आपको याद होगा आज़ादी के 45 साल मनाने के लिए 12 मार्च को बापू के साब्रमत्य आश्रम से अमरुत महोत्सव की सुरुवात होई थी इसी दिन बापू की दाड़ी आतरा को भी पुनरजीवित किया गया था तब से जम्मु कस्मीर से लेकर पूरी चेरी तक गुजराद से लेकर पुरुवत्तर तक देश भर में अमरुत महोत्सव से जूरे कारकम चल रहे हैं कई ऐसी घटनाएं ऐसे स्वाधिंता सेनानी जिनका योगदान तो बहुत बड़ा है लेकिन उतनी चर्चा नहीं हो पाई आज लोग उनकी बारे में भी जान पा रहे हैं अब जैसे मोईरांग डे को ही लीजिये मनिपूर का छोटा सा कस्बा मोईरांग कभी नेताजी सुभासंद्र बोस की इंडियन नेस्टनर आर्मी यानि आई एने का एक प्रमुक ठिकाना था यहां आजादी के पहले ही आएने के करनल शौकत मलीगी ने जन्ना फैराया था अमरूत महुत्सव के दोरान 14 एप्रिल को उसी मोईरांग में एक बार फीर तरंगा फैराया गया ऐसे कितने ही स्वाधिन्ता सेनानी और महापुरुष हैं जिने अमरूत महुत्सव में देश याद कर रहा है सरकार और सामाजिक संगठनों की दरब से भी लगातार इससे जुड़े कारकम आयोजित किये जा रहे हैं ऐसा ही एक आयोजन इस बार पंदरा अगस को होने जा रहा है ये एक प्रयास है राष्ट्रगान से जुड़ा हुआ सांसकूरतिक मंत्राले की कोशिश है कि इस दिन जादा से जादा भारतवासी मिलकर राष्ट्रगान गाए इसके लिए एक वेबसाइट भी बनाई गई है राष्ट्रगान.in इस वेबसाइट की मदद से आप राष्ट्रगान गाकर उसे रिकॉर्ड कर पाएंगे इस अभ्यान से जुड़ पाएंगे मुझे उमीद है आप इस अनोखी पहल से जरूर जुड़ेंगे इसी तरह के बहुत सारे अभ्यान बहुत सारे प्रयास आपको आने वाले दिनों में देखने को मिलेंगे अमुर्थ महोचव किसी सरकार का कारकम नहीं किसी राजरिदिक दल का कारकम नहीं यह कोटी कोटी भारत वासियों का कारकम है हर स्ववतंत्र और कृतग्य भारतिय का अपने स्ववतंत्रता सेनानियों को नमन है और इस महोचसव की मूल भावना का विस्तार तो बहुत विशाल है ये भावना है अपने स्वाधिन्ता सेनानियों के मार्क पर चलना उनके सपनों का देश बनाना जैसे देश की आजहादी के मतवाले स्वतंतरता के लिए एकजूट हो गए थे वैसे ही हमें देश के विकास के लिए एकजूट होना है हमें देश के लिए जीना है देश के लिए काम करना है और इसमें छोटे छोटे प्रयास भी बड़े नतीजे ला देते हैं रोज के काम काज करते हुए भी हम राष्टर निर्मान कर सकते हैं जैसे वोकल फॉर लोकल हमारे देश के स्थानिय उद्दमियों आर्टिस्टों शिल्पकारों बुनकरों को सपोर्ट करना हमारे सहज स्वभाव में होना चाहिए साथ अगस को आने वाला नेशनल हैंलूम डे एक ऐसा आउसर है जब हम प्रयास पूर्वक भी ये काम कर सकते हैं नेशनल हैंलूम डे के साथ बहुत अइतिहासिक प्रुष्टभूमी जुड़ी हुई है इसी दिन 1905 में स्वदेशी अंदोलन की सुरुवात हुई थी साथियों हमारे देश के ग्रामीन और आदिवासी इलाकों में हैलूम कमाई का बहुत बड़ा साधन है ये ऐसा क्षेतर हैं जिससे लाखों महलाए लाखों बुनकर लाखों शिल्पी जुड़े हुए हैं आपके छोटे छोटे प्रयास बुनकरों में एक नई उम्मीद जगाएंगे आप स्वयम कुछ न कुछ खरीदे और अपनी बात दूसरों को भी बताए और जब हम आजहादी के 75 साल मना रहे हैं तम तो इतना करना हमारी जिम्मेवरी बंती ही है भाईयो आपने देखा होगा साल 2014 के बात से ही मन की बात में हम अक्सर खादी की बात करते हैं ये आपका ही प्रयास है क्या देश में खादी की बिक्री कई गुणा बढ़ गई है क्या कोई सोच सकता था कि खादी के किसी स्टोर से एक दिल में एक करोड रुपिय से अधिक की बिक्री हो सकती है लेकिन आपने ये भी कर दिखाया है आप जब भी कहीं पर खादी का कुछ खरीते हैं तो इसका लाब हमारे गरीब बुनकर भाई बहनों को ही होता है इसलिए खादी खरीतना एक तरह से जन सेवा भी है देश सेवा भी है मेरा आपसे आगरह है कि आप सभी मेरे प्यारे भाई और भेनों ग्रामिन इलाकों में बन रहे हैंडलूम प्रोडक्स जरूर खरीदे और उसे हैस्टेग माय हैंडलूम माय प्राइड के साथ शैर करें साथियों बात जब आजादी के आंदोलन और खादी की हो तो पुझ्य बापो का स्मरन होना स्वाभाविक है जैसे बापो के नेत्रुतों में भारत छोड़ो आंदोलन चना था वैसे ही आज हर देशवाजी को भारत जोड़ो आंदोलन का नेत्रुतों करना है यह हमारा करतव हैं कि हम अपना काम ऐसे करें जो विविद्धताओं से हमारे भारत को जोड़ने में मददगार हो तो आईए हम अमरुत महोत्सव को यह अमरुत संकल पले कि देश ही हमारी सबसे बड़ी आस्ता, सबसे बड़ी प्राफिक्ता बना रहेगा नेशन फर्स्ट, आल्वेश फर्स्ट के मंत्र के साथ ही हमें आगे वढ़ना है मेरे पहरे देश्वासियों, आज मैं मन की बात सुन्द रहें मेरे युवासाथियों का विशेश आभार व्यक्त करना चाहता हूँ अभी कुछ दिन पहले ही माय गौव की और से मन की बात के स्रोताओं को लेकर एक स्टड़ी की गई थी स्टड़ी में ये देखा गया कि मन की बात के लिए संदेश और सुजाव भेजने वालों में प्रमुक्त ह कौन लोग है study के बाद ये जानकारी सामने आई कि संदेश और सुझाव भेजने वालों में से करीब करीब 75 प्रतिशत लोग 35 वर्स की आयूश से कमके होते हैं यानि भारत की युवाशक्ति के सुझाव मन की बात को दिशा दे रहे हैं मैं इसे बहुत अच्छे संकेत के रुप में देखता हूँ मन की बात एक ऐसा माध्यम है जहां सकारात्मकता है संबेदन सिलता है मन की बात में हम positive बाते करते हैं इसका character collective है सकारात्मक विचारों और सुझावों के लिए भारत के युवाशक्ति की ये सक्रियता मुझे आनदित करती है मुझे इस बात के भी खुशी है कि मन की बात के माध्यम से मुझे युवाशक्ति के मन को भी जानने का आउसर मिलता है साथियों आप लोगों से मिले सुझाव ही मन की बात की असली ताकत है आपके सुझाव ही मन की बात के माध्यम से भारत की विवित्ता को प्रगट करते हैं भारत वासियों के सेवा और त्याक की खुश्मों को चारों दिशाओं में फैलाते हैं हमारे महनत का स्युवाओं के इनोवेशन से सब को प्रेरीद करते हैं। मन की बात में आप कही तरह के आइडियाज बेजते हैं। हम सभी पर तो चर्था नहीं कर पाते हैं। लेकिन उन में से बहुत से आइडियाज को मैं सम्मंदित विभाकों को जरूर बेता हूं ताकि उन पर आगे काम किया जा सके हैं। साथियों मैं आपको साई प्रनीच जी के प्रयासों के बारे में बताना चाहता हूं। साई प्रनीच जी एक सोब्वेट इंजिनियर है आंधर प्रदेश के रहने वाले हैं। पिछले बर्स उन्होंने देखा कि उनके यहां मौसम की मार की वज़े से किसानों को काफी नुक्षान उठाना पड़ा था। मौसम बिग्यान में उनकी दिल्चस्पी बर्सों से थी। इसलिए उन्होंने अपनी दिल्चस्पी और अपने टैलेंट को किसानों की भलाई के लिए इस्तिमाल करने का फैसला किया। अब वे अलग-अलग डेटा सोर्से से भेदर डेटा खरीते हैं। उसका विश्टलेशन करते हैं। और स्थानिय भाषा में अलग-अलग माध्यमों से किसानों के पांग जरूरी जानकारी पहुचाते हैं। भेदर अपडेट्स के अलावा प्रजिची अलग-अलग ट्राइमेट करनिशन्स में लोगों को क्या करना चाहिए। गाइनस भी देते हैं। खासकर बाड से बचने के लिए या फिर तुफान या बिजली गिरने पर कैसे बचा जाए। इस बारे में भी वो लोगों को बत आते हैं। साथियों एक और इस नौजवान सौप्वेर एंजिनियर का ये प्रयास दिल को छूने वाला है। तो दूसरी और हमारे एक साथी के द्वारा किया जा रहा टेक्नोलोजी का उप्योग भी आपको अचंपित कर देगा। ये साथी हैं ओडिशा के संबलपूर जि सेंसेशन बन गए हैं। अपने यूटूब चैनल से वो काफी रुपिय कमा रहे हैं। वे अपने वीडियो में स्थानी वेंजन, पारंपारिक खाना बनाने के तरीके, अपने घाउं, अपने लाइफस्टाइल, परिवार और खान पान की आदतों को प्रमुक्ता से दिखा एक यूटूबर के रूप में उनकी यात्रा मार्ट 2020 में शुरू हुई थी, जब उन्होंने ओडिशा के मस्थूर थानी वेंजन, पाखाल से जुड़ा एक वीडियो पोस्ट किया था, तब से वे सैंकड़ों वीडियो पोस्ट कर चुके हैं। उनका ये प्रयास कई कारों से सबसे अलग है, खास कर इसलिए कि इस से शहरों में रहने वाले लोगों को वो जीवन सहली देखने का आउसर मिलता है, जिसके बारे में वे बहुत कुछ नहीं जानते हैं। इसाग मुंडा जी, कल्चर और कुजिन दोनों को बराबर मिला करके सेलिब्रेट कर रहे हैं। और हम सब को प्रेणा भी दे रहे हैं। साथियों, जब हम टेक्नोलोजी की चर्चा कर रहे हैं, तो मैं एक और इंट्रेस्टिंग विशे की चर्चा करना चाहता हूँ। आपने हाल, फिल हाल में पड़ा होगा, देखा होगा कि IIT मद्रास के अलुमनी द्वारा स्थापित एक स्टार्ट अप ने एक 3D प्रिंटेड हाउस बनाया है। 3D प्रिंटिंग करके घर का निर्मान आखिर ये हुआ कैसे? दरसल इस स्टार्ट अप ने सबसे पहले 3D प्रिंटर में एक 3D डाइमेंशनल डिजाइन को फिर किया, और फिर एक विशेष प्रकार के कॉंकरीट के माध्यम से लेयर बाय लेयर एक 3D स्ट्रक्चर फैब्रिकेट कर दिया। आपको यह जानकर खुशी होगी कि देश भर में इस प्रकार के कई प्रवग हो रहे हैं। एक समय था जब छोटे छोटे कंस्ट्रक्शन के काम में भी वर्षों लग जाते थे। लेकिन आज टेक इनोवेटिव कंपनीज को आमत्रित करने के लिए एक ग्लोबल हाउसिंग टेक्नोलोजी चैलेंज लॉंच किया था। यह देश में अपनी तरह का अलग तरह का अनुखा प्रयास है। इसलिए हमने इन्हें लाइट हाउस प्रोजेक्स का नाम दिया। फिलहाल देश में छ और तरीकों का इस्तिमाल किया जाता है। इससे कंस्ट्रक्शन का टाइम कम हो जाता है। साथी जो गर मनते हैं वो अधिक टिकाव, किफायती और आराम दायक होते हैं। मैंने हाली में ड्रॉंस के जरिये इन प्रोजेक्स की समिक्षा भी की और कायरे की प्रग्यति को इस्तिमाल किये जा रहा है। राजकोट में Lighthouse French Technology से बनाये जा रहा हैं। जिन में Tunnel के जरिये Monolithic Concrete Construction Technology का इस्तिमाल हो रहा है। इस टेक्नोलोजी से बने घर आपदाउं का सामना करने में कहीं अधिक सक्षम होंगे। चेड़न yolगी में अमेरिका और Finland की टेक्नोलोजी प्र कास concrete system का उपयोग किया जा रहा है इससे मकान जल्दी भी बनेंगे और लागत भी कमाएगी राची में जर्मनी के 3D construction system का प्रयोग करके घर बनाए जाएंगे इसमें हर कमरे को अलग से बनाए जाएगा फिर पूरे structure को उसी तरह जोड़ा जाएगा जैसे block toys को जोड़ा जाता है अगर तला में नुजिलेन की technology का उपयोग कर steel frame के साथ मकान बनाए जा रहा है जो बड़े भूकम को जेल सकते हैं वही लखनव में कनड़ा की technology का इस्तमाल किया जा रहा है इसमेर plaster और paint की जरूरत नहीं होगी और तेजी से घर बनाने के लिए पहले से ही तैयार दिवार का प्रयोग किया जाएगा साथियों आज देश में ये प्रयास हो रहा है कि प्रोजेक्ट incubation centers की तरह काम करें इससे हमारे planners, architects, engineers और students नई technology को जान सकेंगे और उसका experiment भी कर पाएंगे मैं इन बातों को खास तोर पर अपने युवाओं के लिए साजा कर रहा हूँ ताकि हमारी युवा राष्ट हीत में टेक्नोलोजी के नए नए ग्षेत्रों की और प्रोच्छाहित हो सकें मेरे प्यारे देश्वासियों आपने अंग्रेजी के एक कहावत सुनी होगी तो लर्न इस टो ग्रो यानि सीखना ही आगे बढ़ना है जब हम कुछ नया सिखते हैं तो हमारे लिए प्रगति के नएने रास्ते खुद बखुद खुल जाते हैं जब भी कहीं लीक से हटकर कुछ नया करने का प्रयास हुआ है मानवता के लिए नए द्वार खुले हैं एक नए युक का आरंब हुआ है और आपने देखा होगा जब कहीं कुछ नया होता है तो उसका परणाम हर किसी को अस्षरी चकित कर देता है अब जैसे कि अगर मैं आपसे पूछो कि वो कौन से राज्य हैं जिने आप सेव एपल के साथ जोड़ेंगे तो जाहिर है कि आपके मन में सबसे पहले हिमाचल पदेश, जमु कश्मीर और उतराखन का नाम आएगा पर अगर मैं कहूँ कि इस लिस्ट में आप मनिपूर को भी जोड़ दीजिए तो शायद आप आश्यरे से भर जाएंगे उस नया करने के जजबे से भरे युवाओं ने मनिपूर में ये कारनामा कर दिखाया है आजकल मनिपूर के उखुरूल जीले में सेव की खेती जोर पकड़ रही है यहाँ के किसान अपने बागानों में सेव उगा रहे हैं सेव उगाने के लिए इन लोगों ने बाकाइदा हिमाचल जाकर ट्रेनिंग भी लिए है इन में से एक है टी एस रिंग फामी यौंग ये पैसे से एक एरोनोटिकल एंजीनियर है उन्होंने अपनी पत्नी स्रीमती टी एस एंजेल के साथ मिलकर सेव की पैदावर की है इसी तरह अउंगर्शी शिम्रे ऑग्स्टीन ने भी अपने बागान में सेव का उत्पादन किया है अउंगर्शी दिल्ली में जॉब करती थी ये छोड़कर वो अपने गाउं लोड़ गई और सेव की खेती शुरू की मनिपूर में आज ऐसे कई एपल ग्रोवर है जोनोंने कुछ अलग और नया करके दिखाया है साथियों हमारे आदिवासी समुदाय में बेर बहुत लोग प्रिय रहा है आदिवासी समुदायों के लोग हमेशा से बेर की खेती करते रहे हैं लेकिन COVID-19 महमरी के बाद इसकी खेती विशेस रुप से बढ़ती जा रही है त्रिपुरा के उन्हा कोटी के ऐसे ही 32 साल के मेरे विवासाती है विक्रम जी चक्मा उन्होंने बेर की खेती की शुरुवात कर काफी मुनाफ़ा भी कमाया है और अब तो लोगों को बेर की खेती करने के लिए प्रेदित भी कर रहे हैं राज्य सरकार भी ऐसे लोगों की मदद के लिए आगे आई है सरकार द्वारा इसके लिए कई विशेस नरसरी बनाई गई है ताकि बेर की खेती से जुड़े लोगों की माम पूरी की जा सके खेती में इनोवेशन हो रहे हैं तो खेती के बाई प्रोड़क्ट में भी क्रियेटिविटी देखने को मिल रही है साथियो मुझे उत्तर प्रदेश के लखिमपूर खिरी में किये गए एक प्रयास के बारे में भी पता चला है कोविड के दोरान ही लखिमपूर खिरी में एक अनोखी पहल हुई है वहां महिलाओं को केले के बेकार तनों से फाइबर बनाने की ट्रेनी देने का काम शुरू किया गया बेस्ट में से बेस्ट करने का मार्गर केले के तने को काट कर मशिन की मदद से बनाना फाइबर तयार किया जाता है जो जूट या सन की तरह होता है इस फाइबर से हैंड बेक, चटाई, दरी कितनी ही चीजे बनाई जाती है इससे एक तो फसल के कचरे का इस्तेमाल शुरू हो गया वही दूसरी तरफ गाउं में रहने वाली हमारी बेहनों बेटियों को आएका एक और साधन मिल गया बनाना फाइबर के इस काम से एक स्थानिय मैला को 400 से 600 रुपिय प्रतिदीन की कमाई हो जाती है लखिमपुर खीरी में सेंकड़ों एकर जमीन पर केले की खेती होती है केले की फसल के बाद आम तोर पर किसानों को इसके तने को फैंकले के लिए अलग से खर्च करना पड़ता था अब उनके पैसे भी बच जाते हैं यानि आम के आम गुठलियों के दाम यह कहावत यहां बिलकुल सतिक बैठती है साथियों एक और बनाना फाइबर से प्रोटस बनाए जा रहे हैं वहीं दूसरी तरफ केले के आटे से डोसा और गुलाब जामुर जैसे स्वाधिष्ट बेंजन भी बन रहे हैं करणा टक के उत्तर कंडड और दक्षिन कंडड जिलों में महिला यह अनूठा कार्य कर रही हैं यह शुरुआद भी कोरोना काल में ही हुई हैं इन महिलाओं ने न सिर्फ केले के आटे से डोसा गुलाब जामुर जैसी चीज़े बनाई बलकि इनकी तश्वीरों को सोशल मीडिया पर शेयर भी किया है जब जादा लोगों को केले के आटे के बारे में पता चला तो उसकी डिमांड भी भड़ी और इन महिलाओं के आमन्दी भी लखिमपूर खिरी की तरह यहां भी इस इनोवेटिव आइडिया को महिलाएं लीड कर रही है साथियों ऐसे उधारन जीवन में कुछ नया करने की प्रेणा बन जाते हैं आपके आसपास भी ऐसे अनेक लोग होंगे जब आपका परिवार मन की बाते कर रहा हो तो आप इने भी अपनी गबसब का हिस्सा बनाईए कभी समय निकाल कर बच्चों के साथ ऐसे प्रयासों को देखने भी जाईए और आउसर मिल जाए तो खुद भी ऐसा कुछ कर दिखाईए और हाँ यह सब आप मेरे साथ नमो एप या माईगो पर साजा करेंगे तो मुझे और अच्छा लगेगा मेरे पैरे देशवासियों हमारे संस्कृत गंतों में एक श्लोग है आत्मार्थम जिवलोके अस्मिन कोन जिवती ही मानव हो परम परोपकार्थम यो जिवती सजिवती अर्थात अपने लिए तो संसार में हर कोई जीता है लेकिन वास्तों में वही व्यक्ती जीता है जो परोपकार के लिए जीता है भारत मा के बेटे बेटियों के परोपकार एक प्रयासों की बात है यही तो मन की बात है आज भी ऐसे ही कुछ और साथियों के बारे में हम बात करते हैं एक साथी चंडीगर्द शहर के हैं चंडीगर्द में मैं भी कुछ वर्सों तक रह चुका हूँ यह बहुत खुश मिजाज और खुबसुरत शहर है यहां रहने वाले लोग भी दिलदार है और हाँ अगर आप खाने के शौकीन हो तो यहां आपको और आनंद आएगा इसी चंडीगर्द के सेक्टर 29 में संजे राना जी फूड स्टॉल चलाते हैं और साइकल पर छोले भटूरे बेचते हैं एक दिन उनकी बेटी रिद्वा और भतीजी रिया एक आइडिया के साथ उनके पास आई दोनों ने उनसे कोवीड वैक्सिन लगवाने वालों को फी में छोले भटूरे खिलाने को कहा वेश के लिए खुशी खुशी तयार हो गए उन्होंने तूरंत ये अच्छा और नेक प्रयाश शुरू भी कर दिया संजे राना जी के छोले भटूरे मुप्त में खाने के लिए आपको दिखाने पड़ेगा कि आपने उसी दिन वैक्सिन लगवाई है वैक्सिन का मैसेज दिखाते ही वे आपको स्वादिस्थ छोले भटूरे दे देंगे कहते हैं समाज की भलाई के काम के लिए पैसे से ज़्यादा सेवा भाव करतवे भाव की ज़्यादा आवश्यक्ता होती है हमारे संजे भाई इसी को सही साबित कर रहे हैं साथियों ऐसे ही एक और काम की चर्चा हाज करना चाहूंगा ये काम हो रहा है तमुल नाडू के निलगीरी में वहां राधिका साथ्री जी ने एमबूरेक्स प्रोजेक्ट की शुरुवात की है इस प्रोजेक्ट का मकसद है पहड़ी इलाकों में मरीजों को इलाज के लिए आसान ट्रांसपोर्ट उपलब्द कराना राधिका कुन्नूर में एक कैफे चला दिये हैं उन्होंने अपने कैफे के साथियों से एमबूरेक्स के लिए फंड जुटाया निलगिरी पहड़ियों पर आज छे एमबूरेक्स सिवारत हैं और दूर दराज के हिस्सों में इमर्जन्सी के समय मरीजों के काम आ रही है एमबूरेक्स में स्ट्रेचर, अक्सिजन सिलिंडर, फर्स्टेट बॉक्स जैसी कई चीजों की ववस्ता है साथ्यों, संजय जी हो या रादिकाजी, इनके उधारों से पता चलता है कि हम अपना कारिया, अपना व्यवसाय, नोकरी करते करते भी सेवा के कारिय कर सकते हैं साथ्यों, कुछ दिन पहले एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग और बहुत ही इमोशनल इवेंट हुआ जिससे भारत जॉर्जिया मैत्री को नई मजबूती मिली, इस समारों में भारत ने सैंट क्वीन केटिवान के होली रेलीक यानि उनके पवित्र स्मृती चिन को जॉर्जिया की सरकार और वहां की जनता को सौपा इसके लिए हमारे विजेश मंत्री स्वयम बहां गए थे बहुती बावुक माहोल में हुए इस समारों में जॉर्जिया के राष्पती, प्रधान मंत्री, अनेग धर्मगुरू और बड़ी संख्या में जॉर्जिया के लोग उपस्तित थे इस कारकम में भारत की प्रसुंसा में जो सब्त कहे गए वो बहुती यादगार है। इस एक समारों ने दोनों देशों के साथ ही गोवा और जॉर्जिया के बीच के समंधों को भी और प्रगार कर दिया है। ऐसा इसलिए क्योंकि सैंट क्वीन केटवान के ये पवित्र अवशेश 2005 में गोवा के सैंट ऑगस्टिन चर्च से मिले थे। साथियों आपके मन में सवाल होगा कि ये सब क्या है ये कब और कैसे हुआ। दरसल ये आज से 400-500 साल पहले की बात है क्वीन केटवान जोर्जिया के राजपरिवार की बेटी थी। दस साल के कारवस के बाद 1624 में वो शहीद हो गई थी। एक प्राचीन पुर्टुगाली दस्तावेच के मताबिक सेंट क्वीन केटवान की अस्थियों को ओल्ड गोवा के सेंट ऑगस्टिनियन कॉन्वेंट पे रखा गया था। लेकिन लंबे समय तक यह माना जाता रहा कि गोवा में दफ्णाय के उनके अउशेश 1930 के भुकब में गायब हो गए थे। भारत सरकार और जॉर्जिया के इत्यासकारों, रिसर्चर्स, आर्कियोलोजिस्ट और जॉर्जियन चर्च के दसकों के अथक प्रयासों के बाद 2005 में उन पवित्र अउशेशों को खोजने में सफलता मिली थी। ये विशेश जॉर्जिया के लोगों के लिए बहुत ही भावनात्मक है। इसलिए उनके historical, religious और spiritual sentiments को ध्यान में रखते हुए, भारत सरकार ने इन अवशेशों का एक आउंस जॉर्जिया के लोगों को भेंट में देने का निले ने लिया। भारत और जॉर्जिया के साजे इतियास के अनुठे पक्ष को संजोय रखने के लिए मैं आज गोवा के लोगों को रदय से धन्वाद देना चाहूंगा। गोवा कई महान अध्यात्मिक धरोहरों की भूमी रही हैं। सैंट आगस्टिन चर्च युनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट चर्चीज एन कॉन्वेंट्स अब गोवा का एक हिस्सा है। मेरे पहरे देश भासियों जॉर्जियार से अब मैं आपको सीधे सिंगापूर लेकर चलता हूं। जहां इस महिने के शुरुवात में एक और गवरोशाली अवसर सामने आया। सिंगापूर के प्रधान मंत्री और मेरे मित्र ली सेन लूंग ने हाली में रिनोवेट किये गए सिलाट रोड गुरुद्वारा का उधारन किया। उन्होंने पारमपारिक सिख पगड़ी भी पहनी थी। यह गुरुद्वारा लगबग सों साल पहले बना था। और यहां भाई महराची जी जी ने भारत की स्वतंतरदा के लिए लड़ाई लड़ी थी। और यह पल आज हदी के 75 साल मना रहे हैं तब और अधिक प्रेरक बन जाता है। दो देशों के बीच पीपल टू पीपल कनेक्ट उसे मजबूती ऐसी ही बातों ऐसे ही प्रयासों से मिलती है। इनसे यह भी पता चलता है कि सवहार्दपूर महावल में रहने और एक दूसरे की संस्कूरूती को समझने का कितना महत्व है। मेरे पैरे देशवासियों आज मन की बात में हमने अनेक विश्यों की चर्चा की। एक और विश्य है जो मेरे दिल के बहुत करीब है। यह विश्य है जल सवरक्षन का। मेरा बच्पन जहां गुज्रा वहाँ पानी की हमेशा से किल्लत रहती थी। हम लोग बारिस के लिए तरस्ते थे और ते पानी की एक-एक मुंद बचाना हमारे संस्कारों का हिस्सा रहा है। अब जन भागीदारी से जल सवरक्षन इस मंत्र ने वहाँ की तस्वीर बदल दी है। पानी की एक-एक मुंद को बचाना पानी की किसी भी प्रकार की बरबाईदी को रोकना यह हमारी जीवन सहली का एक सहज हिस्सा बन जाना चाहिए। हमारे परिवारों की ऐसी प्रंपरा बन जानी चाहिए जिससे हर एक सदस्य को गर्व हो। साथियों प्रकूती और परियावरा की रक्षा भारत के सांस्कृतिक जीवन में हमारे दैनिक जीवन में रचा बसा हुआ है। वहीं बारिस और मौनसून हमेशा से हमारे वीचारों, हमारी फिलोसोफी और हमारी सभ्यता को आकार देते आए हैं। रूतु सहुवार और मेगदूत में महा के भी कालिदास ने वर्षा को लेकर बहुती सुन्दर वर्णन किया है। सहित्य प्रेमियों के बीच ये कविताएं आज भी बेहत लोगप्री हैं। रुगवेत के परजन्य सुक्तम में भी वर्षा के संद्रे का खुबसूर्ती से वर्णन है। इसी तरह स्रीमत भागवत में भी कावियात्मक रूप से पृत्वी सुर्य और वर्षा के बीच के समंधों को विस्तार भी आ गया है। दोहन किया था, अब मौनसूर्ण के मौसम में सुर्य इस संचित संपदा को पृत्वी को वापिस लोटा रहा है। वाकई मौनसून और बारिस का मौसम सिर्फ खुबसूरत और सुहना ही नहीं होता, बलकि यह पोशन देने वाला जीवन देने वाला भी होता है। वर्षा का पानी जो हमें मिल रहा है, वो हमारी भावी पीडियों के लिए है, यह हमें कभी भूलना नहीं चाहिए। आज मेरे मन में विचार आया कि क्यों इन रोचक संदर्वों के साथ ही मैं अपनी बात समाप्त करूँ। आप सभी को आने वाले परवों की बहुत बहुत सुपकामनाएं, परवों और उत्सों के समय यह जरूर याद रखेगा कि कोरोना अभी हमारे बीच से गयान नहीं है, कोरोना से जुड़े प्रोटोकॉल आपको भूलने नहीं है, आप स्वस्त और प्रसंद रहें, बहुत धन्यवाद